हेलो फ्रेंट, वेलकम टू MKS विजिस क्लासिज, हम ने इसके वेलोसिटी टॉपिक पर डिसकस किया था, इसी से रिलेट हम नुमेरिकल देखते हैं, जैसे जा अर्थ यह कोई अर्थ है, इसकी एच हाइट से हम किसी बॉड़ी को इसकेप कराना चाहते हैं, इसकेप का मतलब फाइनल टोटल एनर्जी, मेकेनिकल एनर्जी, इनिसियल प्रोटेंसिल एनर्जी क्या होगी, हम बात कर रहे हैं, तांकि यहाँ पर है, ठीक है, क्योंकि जो बॉड़ी जो है, वो अर्थ सर्फेस से एच हाइट पर है, और एच की वेल्यू हमने क्या पूट कर रखी है, इस के वेलोसिटी, तो यहाँ पर इसकी कानेटिक एनर्जी कितनी होगी, हाफ एम, वी ए का स्कूर, इसकल टू, मैंने भी क्या बताया था, प्रिवेश टॉपिक में, जो इन्फाइनाट पर प्रोटेंसिल एनर्जी और कानेटिक एनर्जी को क्या आजिम करते हैं, जीरो प्लस तो यहां से M से डिवाइड कर दीजिए, तो M से M कैंसिल हो जाएगा, तो VE इसकल टू क्या होगा, यह टरम उदर जाएगा, तो मारस मारस क्या हो जाएगा, पिलस, तो जब इसका स्कूर अटाएंगे, तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट जी एम, अपोन आर, यह हमारी जो इसके वेलूसिटी फाइंड होई है, कहां पर फाइंड हुए, अर्फ सर्फेस से हाइट पर, और हाइट हमने एजूम कर रहा है, कैपिटल आर, यहां बैलूट कर दीजिए, VE इसकल टू अंडर रूट 2 जी एम, अपोन 2 आर, 2 और 2 से मल्टिप्लाई कर लिए, क्योंक आएगी, अर्फ सर्फेस पर जो इसके वेलूसिटी का फॉर्मूला होता, वो कितना होता है, 2 जी एम अपोन आर, तो यह चीज अंडर रूट में जो यह चीज है, यह आपकी बन गई VE, और बचा अपोन में अंडर रूट 2, और अर्फ सर्फेस पर VE की वेलू क्या होती, 11.2 अपोन रूट 2, रूट 2 से रूट 2 उपर इंचे मल्टिप्लाई करेंगे, तो यह रूट 2, रूट 2 कितना होता होता है, 2 और 2 से से कैंसिल करेंगे, कितना आएगा हमारा, 5.5 इंटू रूट 2, अब हम रूट 2 की वेलू पुट कर देंगे, यहाँ पर 5.5, स्वारी, 5. 5.6 आएगा, यहाँ पर कैंसिल आउट करेंगे, तो 11.2 है, 5.6 इंटू 1.414, जब इसका मल्टिप्लाई करेंगे, तो हमारा यह एप्रॉक्सिमेट आजाएगा, 7.9 किलोमीटर पर सेकेंड, तो हमारा उप्सन करेक्ट होगा, C, नेश कुष्ण देखते हैं, यहाँ पर हमा इस पॉइंट पर, इस जगह पर, इसका विलोसिटी फाइंड करनी है, तो इसका विलोसिटी फाइंड करेंगे, तो क्या होगा, इस और इसके बीच में क्या होगा, पोटेंशिल एनरजी होगी, तो कंजर्बिशन हों मेकैनिकल एनरजी हम फॉर्म करेंगे, तो क्या होगा, टोटल initial mechanical energy is equal to total final mechanical energy, तो क्या होगा U initial plus K initial is equal to U final plus K final, U initial इन दोनों के भीच की potential energy क्या हो जाएगी, minus GM1M upon R1 plus bracket में, इसके लिए क्या होगी, minus GM2M upon R2 यह potential energy होगी initial, अब यहाँ पर initial kinetic energy क्या होगी, इसको हमने कितनी velocity given की है, VE required की है, VE, तो half MVE का square is equal to 0, 0 क्यों लिया क्योंकि आपको पता, infinite पर इन दोनों total energy का sum कितना होता है, 0 अब देखिए half MVE dash का square, is equal to अब वो यह term उदर जाएगा, यह term भी उदर जाएगा, तो positive हो जाएगी कोई another board ही है, जिसके हमें escape velocity find करनी है, तो हम इस तरीके से find करेंगे, एक बार और देख लेते हैं, M1 mass की बज़ए से इस पर potential energy find कीजिए, इसकी बज़ए potential energy find कीजिए, दोनों को add कीजिए plus kinetic energy क्या होगी half MVE का square is equal to final potential energy 0, final kinetic energy 0, फिर इसको solve कर लेंगे तो हमारी इसके जो velocity होगी वो कितनी हो जाएगी, VE' is equal to under root 2GM1 upon R1 plus 2GM2 upon R2 thank you friend